अभः सूत्र ये परे जाने का सूत्र है तो ये निरभः या निरभःता की स्थिति की और भी ले जाता है अगर आप बहुत एक आयाम से ज्यादा जुड़े नहों तो आप में बहुत अधिक भई नहीं होगा लेकिन देवी सूत्र एक सुरक्षा की तरह ज्यादा है नमस्कारम सद्गुरू क्या आप हमें अबे सूत्र के बारे में बता सकते हैं और ये हमें भैसे कैसे बचाता है योग के पूरे विज्ञान को सूत्र अलग-अलग तरह के सूत्रों के रूप में विस्तार किया गया है 200 से ज्यादा सूत्रों से योगिक ज्यान का पूरा संग्रह बनता है इसलिए जब हम सूत्र कहते हैं उस संदर्ब में वे सिर्फ मूल भूत के बारे में बात कर रहे हैं जब योग सूत्र जब हम योग सूत्र कहते हैं जब पतंजली ने योग सूत्र को आत्मसाथ किया सूत्र का अर्थ है एक धागा उन्होंने सिर्फ धागा दिया उन्होंने हर गुरु को माला बनाने की जिम्मेदारी महारत और कला सौंप दी सूत्र वही है सूत्र वही है धागा वही है लेकिन आप उससे किस तरह की माला बनाते हैं वो अलग है बिना धागे के कभी माला नहीं हो सकती लेकिन धागे के लिए कभी कोई माला नहीं पहनता वे उन फूलों की माला पहनते हैं जो उसमें लगते हैं आप उसपर फूल लगा सकते हैं आप उसपर मोती लगा सकते हैं आप उसपर सीप लगा सकते हैं आप हीरे लगा सकते हैं लेकिन धागे के बिना माला नहीं होती पर आप कभी भी धागा पहनने के लिए माला नहीं पहनते हैं धागा जरूरी है लेकिन ऐसा नहीं है ये अपने आप में कोई उदेश्य नहीं है ये अपने आप में कोई लक्ष नहीं है इसलिए हमने धागे का उप्योग करने के कई और तरीके ढूंडे आपने मंगल सूत्र के बारे में सुना है आपने बांधा है अच्छा अगर ये ठीक से किया गया होता तो इसके पीछे सोच थी दो प्राणियों को एक के रूप में बांधना यही सोच थी आज ये सिर्फ एक रस्म बन गई है वो अलग है लेकिन अगर कोई है जो ये जानता है कि इसे कैसे करना है तो आप दो DNA को इस तरह से मिला सकते हैं कि उर्जा के लिहाज से उन्हें अलग नहीं किया जा सकता है चाहे कुछ भी हो जाए जीवन में कई चीजें हो सकती है आप बड़ी बड़ी बातों पर जगड सकते हैं आप छोटी छोटी बातों पर जगड सकते हैं लेकिन आप अलग नहीं हो सकते क्यूंकि उर्जाएं एक खास तरीके से बंदी हुई है आपको अपने आपको तोड़ना होगा यही एक तरीका है जिससे आप बाहर आ सकते हैं यह अपने कपड़े उतारने जैसा नहीं है यह अपनी तवचा को छीलने जैसा है अब अभय सूत्र आपको बांधने के लिए नहीं बना है दो प्रकार के सूत्र दोनों को अभय सूत्र कहा जा रहा है अभय सूत्र के परिभाषा देवी के सूत्र के साथ बहतर जाती है जो लाल रंग का होता है जब आपको ध्यान लिंग से जुड़ी पंच भूत आराधना का सूत्र मिलता है तो ये आध्यात्मिक आयाम को उभारने के लिए मूल रूप से आपके अस्तित्व के कुछ आयामों को बढ़ाने के लिए है फिर इसे अभय सूत्र क्यों कहा जा रहा है आपको समझना चाहिए भय का मतलब है डर डर का आधार आपकी भौतिकता है अगर आप भौतिक नहीं है तो क्या आपको भय होगा? नहीं ये भौतिक की सीमा है जो भय का कारण बनती है अगर आप बिल्कुल भी भौतिक नहीं हैं तो आप किसी चीज से नहीं डरेंगे, है न? तो उस संदर्व में इसे अभाय कहते हैं लेकिन असल में ये परे जाने का सूत्र है लेकिन ऐसा नहीं हुआ हम बहुत सारे नामों का इस्तमाल नहीं करना चाहते थे आप परिशान हो जाएंगे, है न? तो ये निर्भाय या निर्भायता की स्थिती की ओर भी ले जाता है हम इसे निर्भाय सूत्र कह सकते हैं और इसे अभाय सूत्र ये एक सुरक्षा की तरह है ये आपके अस्तित्व के आध्यात्मिक आयाम को बढ़ाने के लिए है ताकि आप कम भौत एक हो जाएं अगर आप इतने शरीरिक नहीं हैं, तो आप में बहुत अधिक भय नहीं होगा लेकिन देवी सूत्र एक सुरक्षा की तरह ज्यादा है चोरों से मुक्त होने के दो तरीके हैं अगर आपको हमेशा डर लगता है, कोई चोर आपके घर में आ सकता है और चोरी कर सकता है तो एक तरीका है बाहर पहरा लगाना दूसरा तरीका ये है कि आपके पास कुछ नहीं है और कोई भी नहीं आएगा यहां तक कि अगर आप उसे बुलाएंगे तो भी वो नहीं आएगा वो कहीं और चला जाएगा तो यह उनका तरीका है कुछ नहीं है इसलिए कोई नहीं आएगा इतना निडर एक तरफ आप एक गार्ड लगाना चाहते हैं आपके पास अभी भी समान है आप गार्ड रखना चाहते हैं मैं देखता हूँ ऐसे बहुत सारे हाथ देखता हूँ जिनमें दोनों हैं यह अच्छा है तो इसे कैसे उतारें आप इसे कम से कम 40 दिनों तक रख सकते हैं अगर आप साबुन इस्तमाल नहीं कर रहे हैं बहुत ज्यादा साबुन तो यह ज्यादा समय तक चलेगा अगर आप बहुत अधिक साबुन इस्तमाल कर रहे हैं तो यह कम से कम 40 दिनों तक जीवंत बना रहेगा अगर आप सिर्फ ठंडा पानी इस्तमाल कर रहे हैं तो यह ज्यादा समय तक चलेगा अगर आप गर्म पानी से नहा रहे हैं, तो ये कम से कम 40 दिनों तक चलेगा ये है, अगर धागा अपनी द्रटा बनाए रखता है, तो वो उर्जा बनाए रखेगा तो कहीं 40 से 60 दिनों के बीच, अगर ये सिर्फ एक धागा बन गया है, तो धागा पहन कर घुमने का कोई मतलब नहीं है तो आप इसे उतार सकते हैं, और इसे ऐसी जगा रख सकते हैं, जहां ये आसानी से गल जाए आम तोर पर परमपरा ये है, कि किसी पौधे के पास एक छोटा सा गड़ा खोदा जाता है और उसमें डाल दिया जाता है, क्योंकि उसमें पानी दिया जाता है और तीन दिनों के अंदर वो खत्म हो जाएगा ये किसी और के हाथ में नहीं आना चाहिए, ये ज़रूरी है जो आपके शरीर के इतने करीब रहा है, आपके और देवी के बीच एक तरह का विवाह हुआ है और आपके और ध्यान लिंक के बीच एक छोटे पैमाने का विवाह जब ऐसा हो तो ये सबसे अच्छा है कि ये किसी और के हाथों में न पड़े, अगर वो जानते हैं कि इसका इस्तमाल कैसे करना है तो वे आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं, इसलिए आपको इसे हमेशा गार देना चाहिए अगर आपके पास इसे गारनी की जगा नहीं है, तो आपको इसे जला देना चाहिए आप इसे जला सकते हैं और राख लेकर इसे अपनी विशुद्धी से नीचे अपने शरीर पर लगा सकते हैं ये एक सरल तरीका है नहीं तो आप इसे गार देँ कर दो कर दो